बहुत दूर तक जाना पड़ता है सरफ ये जानने के लिए कि नस्दी कौन है वक्त आपका है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुसार दो वक्त हाला देखकर बदलता है और अपने मौका देखकर बुरा करने का विचार आए तो कलपे टालो अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो पीट हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि शाबासी और दोखा दोनों पीट पीछे से ही मिलते हैं सचे इंसान को जूटे इंसान से अकसर ज़्यादा सफाई देनी पड़ती है सच को तमीज ही नहीं बात करने की जूट को देखो कितना मीठा बोलता है पर्खो तो कोई अपना नहीं समझो तो कोई पराया नहीं कई बार मन करता है हार मान लूँ लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत लोगों को गलत साबित करना है ये वो दौर है जहां मासुमियत को बेवकुफी कहा जाता है अपनी उम्र और पैसों पर कभी घमंड मत करना क्योंकि जो चीज़ें गिनी जा सके वो यकीनन खत्म हो जाती है मेरी मंजले मेरे करीब है इसका मुझे एहसास है घमंड नहीं मुझे अपने एरादों पर ये मेरी सोच और होसले का विश्वास है आदी जिन्दगी गुजार दी हमने पढ़ते पढ़ते और सीखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना जीवन में इतना तो संगर्श कर लेना चाहिए कि अपने बच्चे का आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उधारन न देना पड़े दूसरों के बुरे वक्त पे हसने वालो वक्त जब भी शिकार करता है तो वो हर दिशा से वार करता है माबाप की नसियत सबको बुरी लगती है लेकिन माबाप की वसियत सबको अच्छी लगती है बढ़ा देती है नीदे कुछ जिम्मेदारिया घर की रात में जागने वाला हर शक्स आशिक नहीं होता उमीद हमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाती बस हम ही उसे छोड़ देते हैं दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक है समस्दारों को समझना लोग बदलते नहीं बेनकाब होते हैं कदर करने वाले को हमेशा बेकदर लोग ही मिलते हैं ना किसी के अभाव में जीओ ना किसी के प्रभाव में जीओ ये जिन्दगी है आपकी आप अपने स्वभाव में जीओ अक्सर अकेले पंज से वही गुजरता है जो जिन्दगी में सही फैसलों को चुनता है जिन्दगी की रेस में जो लोग आपको दोड़ कर नहीं हरा पाते वही आपको तोड़ कर हराने की कोशिश करते हैं उपर वाला मौच में आए तो सरताज बना देता है और जरासी नजर फेर ले तो महताच बना देता है अपनी जिन्दगी से कभी नाराज मत होना क्या पता आप जिसी जिन्दगी दूसरे लोगों का सपना हो बहुत मजबूत हो जाते हैं वो लोग जो अंदर से तूट जाते हैं जिन्दगी को इतनी सस्ती मत बनाओ कि दो कोड़ी के लोग खेल कर चले जाएं मैं जानता हूँ कि मैं कुछ तो हूँ क्योंकि वो कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता परकता रहा उम्र भर ताकत दवाओं की दंग रह गया देखकर ताकत दवाओं की रभू कहते हैं तू सोने से पहले सब को माफ कर मैं उठने से पहले तुझे माफ कर दूँगा अकेली रहना अच्छा है बजाएं उनके साथ रहने के जिने तुमारी कद्र नहीं जिन्दगी एक ऐसी किताब है जिसके हजारों पन्ने अभी तक आपने नहीं पड़े हैं किसी ने क्या खूब लिखा है मैं पसंद तो बहुत हूँ सबको पर जब उनको मेरी जरूरत होती है तब कभी मैं अपने हाथों की लकीरों में ना उलजा क्योंकि मुझे पता था कि किस्मत का लिखा भी बदला जा सकता है दरदर भटक रही थी पर दर नहीं मिला उस मा के चार बेटे हैं पर रहने को घर नहीं मिला सिंदगी जीने के दो तरीके हैं एक तो जो पसंद है उसे हासल करो और दूसरा जो हासल है उसे तुम पसंद करना सीख लो चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है और इनसान की कीमत कुने की बाद चाहे कसूर किसी का भी हो लेकिन रिष्टे में आंसू हमेशा बेकसूर के ही बहते हैं कोई भरोसा तोड़े तो उसका भी धन्यावाद करे वह हमें सिखाते हैं कि भरोसा बहुत सोच समझ करना चाहिए तुम्हारे दिल की चुबन भी जरूर कम होगी किसी के पाउं से काटा निकाल कर तो देखो जिसके पास उमीद है वह लाख बार हार के भी नहीं हारता विजिता वो नहीं बनते जो कभी असफल नहीं हुए हैं बलकि वो बनते हैं जो कभी भी हार नहीं हैं